प्यारे विद्यार्थियों, आज के व्याख्यान का विषय है टिप्पण। सरकारी कार्यालयों में पत्र विशेष को निपटाने के लिए उस पर सहायकों से लेकर आवश्यकतानुसार सचिव, मंत्री या प्रधानमंत्री तक जो संक्षिप्त मंतव्य लिखा जाता है, उसे टिप्पण लेखन अथवा टिप्पणी कहा जाता है। कार्यालय टिप्पण में कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना होता है। पहला है पूर्ववर्ती पत्र का सार संक्षेप होना चाहिए। दूसरा, मामले का विश्लेषण होना चाहिए। तीसरा है उस कार्रवाई के बारे में सुझाव भी दिया जाना चाहिए। और चौथा है निर्णय के लिए अभिमत होना चाहिए। जैसे सरकारी कार्यालयों में लिपिक सहायक पत्र पर टिप्पणी लिखता है तथा कार्यालय का अधीक्षक अथवा अनुभाग अधिकारी उस टिप्पण को पढ़कर उस पर हस्ताक्षर कर देता है और यदि वह सहायक द्वारा लिखे गए पत्र पर अपना विचार प्रस्तुत करना चाहे तो अपने विचार लिखकर अवर सचिव यानी कि अंडर सेक्रेटरी को पत्र प्रस्तुत कर सकता है। फिर उपसचिव इस मामले का निपटारा करते हैं। यदि गंभीर मामले हों तो और अधिक उच्च स्तर पर कार्रवाई की जाती है। इस प्रकार टिप्पण की प्रक्रिया पूर्ण हो जाती है। टिप्पण के प्रकार। टिप्पण की लेखन प्रक्रिया या प्रकृति के आधार पर टिप्पण को इन सात प्रकारों में विभाजित किया गया है। पहला है सामान्य टिप्पण, दूसरा है सूक्ष्म टिप्पण, तीसरा पूर्ण टिप्पण, चौथा अनुभागीय टिप्पण, पांचवा अनौपचारिक टिप्पण, छठवां नित्य क्रमिक टिप्पण और सातवां आनुषंगिक टिप्पण। पहला है सामान्य टिप्पण। कार्यालय में बहुत से ऐसे पत्र आते हैं जिनका उत्तर साधारण सा होता है। इसके लिए पिछले इतिहास का संकेत करने की आवश्यकता नहीं होती। उन पर दी गई टिप्पणी सामान्य टिप्पणी तथा इस प्रक्रिया को सामान्य टिप्पण कहते हैं। जैसे नत्थी करें, अवलोकनार्थ प्रस्तुत, सूचनार्थ प्रेषित आदि। दूसरा टिप्पण का प्रकार है सूक्ष्म टिप्पण। कार्यालय में प्राप्त अनेक पत्र संबंधित अधिकारियों के देखने के पश्चात फ़ाइल के ऊपरी भाग पर नत्थी कर दिए जाते हैं। ऐसे पत्र शाखा अधिकारी या उपसचिव आदि को भेजे जाते हैं। वे उस पर अपनी सूक्ष्म टिप्पणी लिखते हैं। सूक्ष्म टिप्पणी पत्र के बाईं ओर लिखी जाती है, जैसे अवलोकनार्थ या सम्मति के लिए। टिप्पण के उच्च अधिकारियों के पास भेजे जाने पर या ऊपर से लौटकर नीचे के अधिकारियों के पास आने पर उन समस्त अधिकारियों के नाम व पद अंकित किए जाते हैं, जिनके पास उसे भेजा गया था या भेजा जा रहा है। अधिकारियों द्वारा किया गया सूक्ष्म टिप्पण इस प्रकार होता है। देख लिया है, ठीक है, या मैंने आलेख में कुछ परिवर्तन कर दिए हैं, या कृपया मिल लीजिए, या संबंधित नियम का संदर्भ दें, या गत पत्र का फ़ाइल में पृष्ठ संख्या अंकित करें आदि। ऐसी टिप्पणियाँ बहुत छोटी होती हैं, इसलिए इन्हें सूक्ष्म टिप्पण कहते हैं। इन्हें टीप भी कह दिया जाता है। मंत्री एवं उच्च अधिकारी इन्हीं का प्रयोग करते हैं। टिप्पण का तीसरा प्रकार है संपूर्ण टिप्पण। कुछ पत्रों के विषय विवादग्रस्त होते हैं। ऐसे विषयों पर टिप्पण कार्य करना सरल नहीं होता है। उनकी पूरी जानकारी रखनी पड़ती है। इसमें एक लंबी प्रक्रिया अपनाई जाती है। सर्वप्रथम पुरानी फाइलों में से उनका पूर्ण विवरण देखना पड़ता है, फिर उससे संबंधित नियमों, अधिनियमों, कुछ समय पूर्व लिखे गए निर्णयों आदि का सूक्ष्म अध्ययन करना होता है। इसके बाद टिप्पणी में विषय का पूर्ण इतिहास संक्षेप में अंकित किया जाता है। पूर्व की समग्र कार्यवाही का विवरण, विभिन्न मंत्रालयों, कार्यालयों से प्राप्त अभियुक्तियों का संकेत भी दिया जाता है। पत्र से संबंधित समस्या का विवरण देने के पश्चात विभिन्न तर्कों एवं तथ्यों से युक्त कुछ सुझाव भी दिए जाते हैं। ऐसी टिप्पणियों को संपूर्ण टिप्पण कहा जाता है। ऐसी टिप्पणी लिपिकों द्वारा तैयार कराई जाती है तथा आदेश के लिए उच्च अधिकारी के समक्ष प्रस्तुत की जाती है। टिप्पण का चौथा प्रकार है अनुभागीय टिप्पण। कुछ पत्रों में ऐसे मुद्दे भी होते हैं कि जिन पर कोई एक अनुभाग स्वयं टिप्पण नहीं लिख पाता। उनके लिए भिन्न भिन्न विभागों से अलग अलग आदेश प्राप्त करते हैं। टिप्पणीकार प्रत्येक मुद्दे पर अलग अलग टिप्पणी तैयार करके उन पर आदेश प्राप्त करता है। ऐसी टिप्पणियों को अनुभागिक टिप्पण कहते हैं। टिप्पण का पांचवा प्रकार है अनौपचारिक टिप्पण। जिनमें नियमों के पालन का बंधन नहीं होता, उन्हें अनौपचारिक टिप्पण कहते हैं। प्रायः अनौपचारिक टिप्पण एक मंत्रालय से दूसरे मंत्रालय को तथा एक कार्यालय से दूसरे कार्यालय को भेजे जाते हैं। ये प्रायः किसी पत्र की जानकारी प्राप्त करने के लिए भेजे जाते हैं। ऐसी टिप्पणियों के संबंध में प्राप्त होने वाले उत्तर भी अनौपचारिक टिप्पण ही कहलाते हैं। टिप्पण का छठवां प्रकार है नित्य क्रमिक टिप्पण। कार्यालय में छोटी छोटी बातों के संबंधित तैयार की जाने वाली टिप्पणियाँ नित्य क्रमिक टिप्पण कहलाती है। ऐसी टिप्पणियाँ अभिलेख के लिए या रिकॉर्ड के लिए नहीं रखी जाती हैं। टिप्पण का सातवां प्रकार है आनुषंगिक टिप्पण। संपूर्ण टिप्पण के साथ नीचे या पार्श्व में जो टिप्पण कार्य होता है, उसे आनुषंगिक टिप्पण कहते हैं। टिप्पणकर्ता द्वारा लिखी गई टिप्पणी से अधिकारी के संक्षिप्त हस्ताक्षर युक्त सहमति प्रकट करने वाले कार्य को आनुषंगिक टिप्पण कहते हैं।
टिप्पण की विशेषताएँ। टिप्पण की विशेषताएँ कुछ इस प्रकार है। पहली विशेषता है संक्षिप्तता। टिप्पण का उद्देश्य कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक आशय व्यक्त करना होता है, अतः टिप्पण संक्षिप्त तथा स्पष्ट होना चाहिए। टिप्पण की दूसरी विशेषता है स्पष्ट भाषा। टिप्पण की भाषा सरल, सुस्पष्ट, संयत तथा संप्रेषणीय होनी चाहिए। भ्रमात्मक एवं द्वयर्थक शब्दों का प्रयोग नहीं होना चाहिए। टिप्पण की तीसरी विशेषता है क्रमबद्धता। आशय के आकलन के लिए टिप्पण में क्रमबद्धता होना बहुत ही आवश्यक है। विस्तृत टिप्पण को अनुच्छेदों में बांट देना चाहिए। टिप्पण की चौथी विशेषता है तटस्थता। किसी भी उत्कृष्ट टिप्पण के लिए पूर्वाग्रह को छोड़कर केवल टिप्पण से संबंधित बातों को ही ध्यान में रखना चाहिए। टिप्पण की पांचवी विशेषता है प्रभावान्विति। शब्दों, विचारों, अनुच्छेदों आदि के प्रभाव की अन्विति अस्त व्यस्त न होकर ठीक ढंग से सुगठित रूप में होनी चाहिए।